स्टूडेंट्स, एएसके Classes के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर आपके सामने है कक्षा 11वीं का भौतिक विज्ञान का प्रश्न पत्र सेट क्रमांक 1, जिसका कि ये थर्ड नंबर का पार्ट है। यदि आपने फर्स्ट और सेकंड पार्ट चैनल पर जो अपलोड कर दिया गया था वो नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाके सबसे पहले उस पार्ट को कम्प्लीटली वॉच कर लीजिए। उसमें जो प्रश्न और उनके जो सॉल्यूशन बताएं उनको अच्छे से तैयार कर लीजिए। उसके बाद आप ये जो थर्ड नंबर का पार्ट है उसको एंड तक देखिए। एक एक करके मैं सारे क्वेश्चंस को बताऊंगी भी और साथ में इनको समझाऊंगी भी। तो आप यहाँ पे एएसके Classes के साथ बने रहिए और साथ में कुछ मैं इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज या फिर दूसरा मॉडल पेपर भी चैनल पे अपलोड कर दूंगी कल। तो चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। इसका पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से जाके डाउनलोड कर लेना है। यदि कोई दिक्कत होती है तो आप इसका पीडीएफ जो नहीं डाउनलोड हो रहा है तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। तो चलिए बिना समय गवाए, अ, वीडियो को शुरू करते हैं। इसमें सारे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को रखा गया है, तो इसकी तैयारी आपको अच्छे से कर लेना है। इसके अलावा भी कुछ जो और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको हम इस पेपर के बाद देख लेंगे। तो चलिए यहाँ पे मैंने जो सेकंड वाला पार्ट है उसमें मैंने क्वेश्चन नंबर 11 तक आपको कंप्लीट करवा दिया था। अब यहाँ पे हम क्वेश्चन नंबर 12 पे आते हैं। आवेग क्या है, इसका एसआई मात्रक लिखिए। तो यहाँ पे आंसर है बल तथा समय अंतराल के गुणनफल को बल का आवेग कहते हैं। यहाँ पे सूत्र देखेंगे बल गुणित समय अंतराल, तो एफ में यहाँ पे होगा एक्स इंटू डेल्टा टी, ठीक है। तो यहाँ पे यह एक सदिश राशि है और इसका मात्रक है न्यूटन इंटू सेकेंड। उसके बाद है एक न्यूटन बल को परिभाषित कीजिए। यहाँ पे दिया हुआ है एक न्यूटन बल वह है जो एक किलोग्राम द्रव्यमान वाले पिंड पर कार्य करने पर उसमें एक मीटर पर सेकंड का स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न करता है, तो वो कहलाता है एक न्यूटन बल। देखिए उस लास्ट वाले पार्ट नंबर सेकंड में हमने टेंथ तक कवर किया था, सॉरी मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया था। तो क्वेश्चन नंबर 11 भी हमें यहाँ पे कंप्लीट करना है। तो क्वेश्चन नंबर 11 जो है वो है घर्षण से होने वाले लाभ और हानि बताइए, और नीचे जो इसके अथवा में दिया गया है वो है गतिक घर्षण के प्रकार बताइए। तो दोनों ही क्वेश्चंस को हम देख लेते हैं कि कैसे आपको उत्तर इनका लिखना है। तो यहाँ आपको लाभ दिए गए हैं, तो जो चार लाभ हैं आप वो पढ़ लीजिए कि इसके ही कारण हम चल सकते हैं। साथ में जो है यहाँ पे इसी के कारण कील पैंच आदि को लकड़ी पे ठोक सकते हैं, इस घर्षण के कारण हम लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हानियाँ हैं, कल पुर्जे जो है वो घिस जाते हैं, ऊर्जा की हानि होती है, खुरदुरे मार्ग में अधिक बल की आवश्यकता होती है और जो स्पर्शक तल है वो घिस जाते हैं। उसके बाद हम यदि गतिज घर्षण के प्रकार की बात करें तो यहाँ पे चार प्रकार माने गए। इसमें स्थैतिक घर्षण, फिसलन घर्षण, रोलिंग घर्षण और साथ में द्रव घर्षण।
फिर उसके बाद आ जाता है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो कि हमने अभी कंप्लीट किया है। फिर है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, मूल मात्रक तथा व्युत्पन्न मात्रक में अंतर लिखिए। तो ये देखिए यहाँ पे चार, तीन अंतर दिए हुए हैं, बाकी आप इनमें से और भी एक बढ़ा के चार कर लीजिए याद। पहला है मूल राशियों के जो मात्रक हैं उनको मूल मात्रक कहते हैं, जैसे उदाहरण में लंबाई और समय, तो इसको ही आप सेकंड एक अंतर कर लीजिए। तो ऐसे करके टोटल यहाँ चार ही दिए हुए हैं, ठीक है। इसी तरीके से व्युत्पन्न राशियों के जो मात्रक है वो व्युत्पन्न मात्रक हो गए, जैसे कि चाल बराबर दूरी बटे समय, ये आपको एग्जाम्पल दे देना है। फिर वे मात्रक एक दूसरे से पूर्णतः स्वतंत्र होते हैं और ये वाले जो मात्रक हैं वो एक मूल मात्रकों पर निर्भर रहते हैं। ऐसे पद्धति में सात मूल मात्रक और दो, दो पूरक मूल मात्रक होते हैं। व्युत्पन्न मात्रकों की संख्या सीमित नहीं है। फिर उसके बाद यहाँ पे है शक्ति की परिभाषा एवं इसमें विमीय सूत्र और आपको इसका मात्रक भी लिखना है। तो यहाँ पे देखिए किसी मशीन द्वारा या कर्ता द्वारा कार्य करने की जो दर है उसको शक्ति कहते हैं। इसे पी से प्रदर्शित करते हैं, डब्लू अपॉन टी यानी वर्क बटे समय। फिर जूल पर सेकेंड, उसके बाद इसे वॉट जो है वो इसका एसआई मात्रक है, ठीक है। यहाँ पे ये बता दीजिए कि डब्लू क्या प्रदर्शित करता है और टी क्या। फिर आ जाते हैं हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे, कार्य ऊर्जा प्रमेय आपको लिखना है। तो यहाँ पे देखिए किसी बल के द्वारा किया गया कार्य जो है वस्तु की गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होता है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे समीकरण के द्वारा इसको निकाल लेना है, यहाँ पे डायग्राम भी आप बना देंगे। फिर उसके बाद आगे हम यहाँ पे फिर गति के नियम से जब आप सारी चीज़ों को हल करके यहाँ पे लिखेंगे तो लास्ट में आपका वैल्यू जो आ जाएगी वो हो जाएगी W is equal to M one upon two V two V square minus U square, ठीक है। फिर इसी को आपको एम को अंदर यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देना है और आपका ये जो है ये इसका व्यंजक आ जाएगा। इसका एक एक स्टेप मैं इसलिए नहीं समझा रही क्योंकि यदि मैं समझाऊंगी तो आपका हर एक प्रमेय से वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और ये प्रॉपरली हम त्रैमासिक के बाद Classes लेके फिर उसके बाद प्रिपेयर करेंगे। अभी एग्ज़ाम पास में है तो जल्दी जल्दी मैं आपको आंसर की और क्वेश्चंस प्रोवाइड करवा रही हूँ, यही मेरी सबसे पहली कोशिश है। फिर उसके बाद है नाभिकीय विखंडन में ऊर्जा किस प्रकार प्राप्त होती है। तो यहाँ पे देखिए कि नाभिकीय विखंडन के दौरान जो ऊर्जा है वो द्रव्यमान के रूप में, द्रव्यमान का जो रूपांतरण है वो ऊर्जा में हो जाता है और यहाँ पे द्रव्यमान की हानि हो जाती है। इसी को यहाँ इस उत्तर में समझाया गया है कि द्रव्यमान की कुछ हानि हो जाती है जो ऊर्जा में बदल जाता है और इसको सूत्र के आधार पर capital E is equal to यहाँ पे डेल्टा एम सी का स्क्वायर है और ये जो डेल्टा एम है वो द्रव्यमान की हानि है और सी जो है वो प्रकाश की चाल है, ठीक है। तो यही, और यहाँ पे कुछ बातें भी हैं जो आप बाद में स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हैं जो नाभिकीय विखंडन से जुड़ी हुई हैं।
फिर, फिर उसके बाद यहाँ पे हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 15 है, प्रत्यास्थ संघट्ट क्या होता है। उसी के अथवा में है इसका अपोजिट, अप्रत्यास्थ संघट्ट क्या होता है। देखिए स्टूडेंट्स, आप सभी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए क्योंकि इसकी आंसर की मैंने आपकी जो डिमांड है उस पर ही बनाई है। बाकी मेरे पास इतना टाइम नहीं था कि मैं इसकी आंसर की बना पाऊँ, लेकिन फिर भी मैंने पूरी कोशिश की है कि मैं आपको क्वेश्चन के साथ साथ आंसर की भी प्रोवाइड करवा पाऊँ। तो यहाँ पे प्रत्यास्थ संघट्ट वे संघट्ट होते हैं जिनमें रेखीय संवेग के साथ साथ गतिज ऊर्जा भी संरक्षित होती है। दो यहाँ पे पॉइंट दिए गए हैं कि ये रेखीय संवेग संरक्षित रहता है इसमें और निकाय की गतिज ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होता। उसी प्रकार से यहाँ पे प्रत्यास्थ संघट्ट के आपको, अ, यहाँ पे देखिए तो आपको यहाँ पे डायग्राम मिल जाएगा। उदाहरण में कांच की गोलियों का संघट्ट, दांत, हाथी दांत की गोलियों का संघट्ट, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ हम देखेंगे अप्रत्यास्थ संघट्ट का यहाँ पे जो परिभाषा है कि ये वे संघट्ट होते हैं जिनमें रेखीय संवेग संरक्षित रहता है किंतु गतिज ऊर्जा संरक्षित नहीं रहती। दो वाहनों का जो संघट्ट है वो किसी गेंद का स्पर्श से संघट्ट आदि अप्रत्यास्थ संघट्ट के उदाहरण हैं, ठीक है। तो ये दोनों की यहाँ पे परिभाषा आपकी कंप्लीट हो गई। उसके बाद इसके बारे में आपको दो तीन बिंदु भी यहाँ देखने को मिलेंगे, तो वो आप आराम से अच्छे से इसका स्क्रीनशॉट लेके तैयार कर लीजिए। फिर ये प्रश्न क्रमांक 16, प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा की परिभाषा लिखिए। ये रही इसकी परिभाषा कि वह ऊर्जा जो किसी वस्तु के आकार में विरूपण के कारण उत्पन्न होती है और साथ में जिसकी वजह से वस्तु विकृत हो सकती है, फिर अपने मूल आकार में वापस इसको लाया जा सकता है और उसमें जो भी वस्तु इस प्रकार से व्यवहार करती है उसमें प्रत्यास्थ ऊर्जा, जो प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा है वो हो सकती है, जैसे कि rubber band, sponge, bungee cord और कई अन्य। तो यहाँ देखिए रबर का चित्र बना हुआ है और भी इसके बारे में कुछ और जानकारी दी गई, तो इसे आप पढ़ लीजिए। फिर इसके बाद है संरक्षी बल एवं असंरक्षी बल में अंतर लिखिए। तो यहाँ पे देखिए ये तीन अंतर दिए गए हैं कि जो संरक्षी बल है वो कण को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने का कार्य पथ पर निर्भर नहीं करता, लेकिन इसमें वह बल है जिसके द्वारा किसी कण को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य पथ पर निर्भर करता है। इस बल के अंतर्गत जो है वो गतिशील कण में गतिज ऊर्जा जो रहती है गतिशील कण की, उसमें परिवर्तन नहीं होता, जबकि इसमें परिवर्तन होता है। उदाहरण क्या है, गुरुत्वीय बल और इसका है घर्षण बल।
फिर है प्रश्न क्रमांक सत्रह, ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंके गए पिंड के लिए आपको गति के समीकरण प्राप्त करना है। तो ये वाला क्वेश्चन जो है वो आपके लिए होमवर्क है। उसके बाद फिर आगे हम बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। कुछ क्वेश्चंस मैं दो तीन क्वेश्चन आपको भी करने के लिए दूंगी, जिससे कि ये पता चले कि आपने अभी तीन महीने में कितनी पढ़ाई की है। अब यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट, वृत्तीय गति किसे कहते हैं। एक समान वृत्तीय गति के लिए अभिकेंद्रीय त्वरण आपको ज्ञात करना है। तो ये देखिए यहाँ पे वृत्तीय गति मैंने पहले एक क्वेश्चन में बता दिया था, ये उसी का ही आंसर है, लेकिन मैं एक बार और बता दे रही हूँ कि किसी वस्तु या कण के द्वारा वृत्ताकार पथ पर की जाने वाली जो गति है वो वृत्तीय गति कहलाती है। ये यहाँ पे आप एक डायग्राम बना दीजिए और यहाँ पे अभिकेंद्रीय त्वरण के बारे में दिया गया है, ठीक है। तो ये पूरा यहाँ व्यंजक सॉल्व किया गया है कि जब कोई कण एक समान वृत्तीय गति करता है तो कण की गति में केंद्र की ओर एक त्वरण होता है, इसे ही अभिकेंद्रीय त्वरण कहा जाता है, ठीक है। तो ये है अभिकेंद्रीय त्वरण के लिए व्यंजक। यहाँ पे आपको एक चित्र बना देना है। उसके बाद फिर यहाँ पे त्रिभुज ए बी सी में चाप बटे त्रिज्या निकाल के यहाँ पे यहाँ पे थीटा का मान निकालना। उसके बाद फिर यहाँ पे देखेंगे कि फिर से दोबारा कोणीय वेग के सूत्र से ओमेगा बराबर delta theta upon delta T. उसके बाद फिर यहाँ पे पक्षांतर करके समीकरण नंबर दो दे दिया जाएगा और उसके पहले यहाँ पे समीकरण नंबर जो एक इन्होंने दिया है वो दिया है यहाँ पे इस वाले समीकरण को, ठीक है। उसके बाद फिर समीकरण एक और दो पे मान रख के ये वैल्यू आ जाएगी। फिर उसके बाद आगे इन्होंने हल किया है और बताया है कि वेग में परिवर्तन की दर जो होती है वो त्वरण के बराबर होती है। फिर समीकरण तीन से ये जो चौथा समीकरण बना दिया है, फिर v बराबर ओमेगा आर, समीकरण चार से आ जाएगा a बराबर ओमेगा इंटू ओमेगा आर, तो ओमेगा स्क्वायर आर. फिर उसके बाद यहाँ पे समीकरण चार से a is equal to omega square R. फिर उसके बाद नीचे आके लास्ट में जब सारे मान देखेंगे तो a बराबर v का स्क्वायर अपॉन आर, ये हो जाएगा समीकरण नंबर छः और ये ही होगा आपका अभिकेंद्रीय त्वरण का सूत्र। फिर और आपको आगे सॉल्व करके यहाँ पे निकालना है कि two pi v is equal to omega, ठीक है। फिर पाँच से यहाँ पे वैल्यू पुट करना है, ए बराबर four pi square v square R, ये सेवेंथ नंबर का आपका समीकरण हो जाएगा। चार तीन छः और सात से अभिकेंद्रीय त्वरण को ये प्रदर्शित करते हैं।
फिर है क्वेश्चन नंबर 18, सिद्ध कीजिए कि एक समान वृत्तीय गति में पिंड का आवर्तकाल उसकी आवृत्ति के व्युत्क्रम के बराबर होता है। यहाँ पे आप आवर्तकाल की परिभाषा देख लें, ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ आवृत्ति की भी परिभाषा दी गई है। फिर संबंध यहाँ दिया गया है कि यदि एक समान वृत्तीय गति करती वस्तु की आवृत्ति एन है और आवर्तकाल टी है तो टी सेकंड में दोलनों की संख्या एक, एक सेकंड में दोलनों की संख्या कितनी हो जाएगी, वन अपॉन टी। तो यहाँ पे आवृत्ति जो हो जाएगी बराबर वन अपॉन आवर्त काल, ठीक है। तो ये यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे अभिकेंद्र त्वरण किसे कहते हैं, व्यंजक ज्ञात कीजिए। यहाँ पे अभिकेंद्रीय त्वरण के बारे में दिया गया है, ठीक है। उसके बाद फिर ये इसका डायग्राम है और यहाँ पे व्यंजक आपको निकालना किस तरीके से है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। तो ये रहा इसका व्यंजक। इसमें आपको थ्योरी के साथ-साथ कुछ सूत्रों के माध्यम से इसको हल करना है और उसके बाद यहाँ पे एट लास्ट इसको यहाँ पे अभिकेंद्रीय त्वरण के व्यंजक के रूप में आपको लिख लेना है। उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 19, सिद्ध कीजिए कि एकांक त्रिज्या में की वृत्तीय गति में रैखिक वेग वस्तु के कोणीय वेग के बराबर होता है। तो ये देखिए यहाँ पे आप लिखेंगे कि एक समान चाल से आर त्रिज्या की वृत्ति मार्ग में परिधि पर डेल्टा टी समय में डेल्टा आर विस्थापन तय करता है कोई भी कण, तो मार्ग पर केंद्र पर डेल्टा थीटा कोण अंतरित ये करता है। फिर इसके हिसाब से जो लिखा हुआ है थ्योरी में वो डायग्राम बना लेंगे, सूत्र से यहाँ मान लिख के यहाँ पे आपको आर बराबर एक, वी बराबर डब्लू अतः रेखी वेग कोणीय वेग के बराबर होगा, ठीक है। यहाँ पे आर का मान एक रख देंगे तो क्या आ जाएगा, वी बराबर डब्लू। तो ये पूरा आपको व्यंजक यहाँ पे लिख लेना है और हल कर देना है इसे। अब है लास्ट क्वेश्चन, सिद्ध कीजिए कि एकांक त्रिज्या में वृत्तीय गति में रेखीय त्वरण वस्तु के कोणीय त्वरण के बराबर होता है। तो मैंने आपको सिर्फ एक ही क्वेश्चन होमवर्क दिया है, तो इसलिए ये वाला क्वेश्चन भी हम होमवर्क में रख लेते हैं। ये दोनों क्वेश्चंस आपको सॉल्व कर लेना है। तो यहाँ पे आपका पूरा कंप्लीट हो चुका है आपका जो भौतिक विज्ञान का अभ्यास प्रश्न पत्र का सेट नंबर एक था वो पूरा थर्ड पार्ट के साथ यहाँ कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट जो वीडियो है, या तो मैं उनको इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो डालूंगी या फिर नेक्स्ट किसी मॉडल पेपर की मैं वीडियो लेकर आने वाली हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना मत भूलिए। Thanks for watching this video.